नमस्कार प्रिय मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल Beautiful World में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेकर आए हैं कि यदि कोई व्यक्ति सपने में सूर्य को देखता है तो यह सपना व्यक्ति को किस बात का संकेत देता है। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक देखें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। हिंदू धर्म के अनुसार व्यक्ति के जीवन में सूर्य का एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है और सूर्य को देवता माना जाता है। सूर्य देवता की उपासना करने से व्यक्ति के जीवन की तमाम परेशानियां समाप्त होती हैं। यदि कोई व्यक्ति सपने में भी सूर्य देवता के दर्शन करता है तो यह सपना उस व्यक्ति को बहुत ही शुभ फल देने वाला सपना माना जाता है। यह सपना देखने से व्यक्ति के भाग्य में वृद्धि होती है और जीवन की तमाम परेशानियां समाप्त होनी शुरू हो जाती हैं। जो भी व्यक्ति सपने में सूर्य को देखता है उस व्यक्ति का तेज और प्रभाव बढ़ता है, समाज में व्यक्ति का मान सम्मान बढ़ता है। यदि कोई व्यक्ति सपने में उगता हुआ सूरज देखता है तो यह सपना व्यक्ति के जीवन में किसी नई शुरुआत के होने का संकेत देता है। आप कोई ऐसी नई गतिविधि शुरू करेंगे जिसमें आपको निश्चित रूप से सफलता की प्राप्ति होगी। आप दूसरों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनेंगे, इस बात का यह सपना संकेत देता है। परंतु इसके विपरीत यदि व्यक्ति सपने में सूर्यास्त होते हुए देखता है तो डूबता हुआ सूरज सपने में दिखाई देना एक अशुभ संकेत माना जाता है। यह सपना आने वाले समय में आपको निराशा की प्राप्ति होने का संकेत देता है। आपका मन उदास रहेगा और आपको आपके कार्यों में वह सफलता नहीं मिलेगी जो आपको मिलनी चाहिए, इस बात का यह सपना संकेत देता है। यदि आप सपने में देखते हैं कि सूरज बादलों में छुपा हुआ है तो यह सपना आपके लिए संकेत होता है कि आप एक समझदार और प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं, परंतु आने वाले समय में आपकी परिस्थितियां आपका साथ नहीं देंगी। आपका समय आपके प्रतिकूल रहेगा। आपको धैर्य बनाकर चलना होगा और यदि आप कोई नया काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो नए काम को कुछ महीने तक शुरू ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आपको सपने में सूर्य ग्रहण दिखाई देता है तो यह सपना आपको संकेत देता है कि किसी व्यक्ति की बुरी नज़र आपको लगने वाली है। आपके शत्रु आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। आपको खुद ही अपना ध्यान रखना होगा और शत्रुओं से जितना हो सके उतना दूर रहने का प्रयास करें, वरना आपका ही नुकसान होगा।
तो यह होता है सपने में विभिन्न अवस्थाओं में सूरज को देखने का मतलब। यह सपना देखने के बाद व्यक्ति को चाहिए कि व्यक्ति सूर्य की उपासना करे और नियमित रूप से सूर्य देवता को जल चढ़ाए। ऐसा करने से इस सपने के शुभ फल और भी ज़्यादा अच्छे परिणाम देते हैं और अशुभ फल कम होते हैं। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि आपका कोई ऐसा सपना है जिसका मतलब आप जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपने का मतलब बताने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद।